टीम इंडिया सिर्फ 46 रन के स्कोर पर ऑल आउट हो गई है। ये भारत में सबसे कम टोटल है, यानी भारतीय टीम का ये सबसे बेकार प्रदर्शन है अभी तक के इतिहास में, क्रिकेट के इतिहास में भारतीय टीम का सबसे बुरा कंडीशन यही है। यानी इससे पहले भारतीय टीम कभी भी भारत में 46 रन पर ऑल आउट नहीं हुई थी, ये पहली बार है। और फैंस इससे काफी नाराज है। सोशल मीडिया पर तनातनी शुरू है, लोग कह रहे हैं कि भाई विराट कोहली की गलती है, रोहित शर्मा की गलती है, इनकी गलती है, उनकी गलती है। लेकिन इस पे आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में बता देना। अब चलिए हम बताते हैं कि भाई इस कंडीशन की वजह क्या थी और भारतीय टीम इस कंडीशन में पहुंची कैसे, रोहित शर्मा का कहना क्या है और बाकी खिलाड़ी क्या सोच रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस नहीं कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियो इस चैनल पर आती रहती है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात की कल बारिश हुई थी, दबा के बारिश हुई थी, उसके बाद में आज मैच स्टार्ट हुआ। मैच स्टार्ट होते ही भारतीय टीम के कप्तान यानी टॉस हुआ था तो भारतीय टीम टॉस को जीती थी, जहां पर रोहित शर्मा का कहना है कि हमने पिच को सही से पढ़ा नहीं, समझ में नहीं पिच आई, हमें लगा कि फास्ट बॉलर्स को यहाँ पर मदद नहीं मिलेगी, लेकिन वही हुआ, फास्ट बॉलर्स को ये पिच, पिच जो है वो मदद कर रही थी और हमें उसका खामियाजा भुगतना पड़ा और हमने टॉस जीतकर बल्लेबाजी चुनकर बहुत गलत कर दिया और हमें इसका खामियाजा भुगतना पड़ा और हम सिर्फ 46 यानी 46 रन पर ऑल आउट हो गए। ये हमारे लिए सबसे बुरा दौर था और भारतीय टीम एशिया में और इंडिया में इससे पहले इतने कम टोटल में आउट नहीं हुई थी। ये पहली बार है जब भारतीय टीम 46 रन पर ऑल आउट हुई। अब चलिए आपको बता देते हैं कि सिर्फ भारतीय टीम ऐसी नहीं कि जिसने सिर्फ 46 रन का स्कोर जो है वो हासिल किया है, ऑल आउट हुई है। इससे पहले बहुत सारी टीमें हैं, आपकी सबकी फेवरेट सबसे मजबूत टीम दिखने वाली आपको ऑस्ट्रेलिया, वो भी ऐसा कारनामा कर चुकी है। और ऐसा नहीं कि जब ऑस्ट्रेलिया का बुरा दौर था उन्नीस सौ अस्सी, सत्तर तब उसने ऐसा किया, नहीं, 2011 में साउथ अफ्रीका ने उन्हें सिर्फ 47 पर ऑल आउट कर दिया था। ये भाई चौंकाने वाली बात थी और ये ऑस्ट्रेलिया भी कर चुकी है, बाकी टीमें भी इससे छोटा टोटल उन्होंने किया। तो ऐसा नहीं कोई इससे अछूता है और ये चीज होता रहता है क्योंकि भाई गेम है, कभी आप टॉप में हैं कभी आप बॉटम पे हैं, ऐसा होता रहता है। कंडीशंस किसी भी तरीके की हो सकती हैं। अब लोग कह रहे हैं कि भाई वर्ल्ड के टॉप बल्लेबाज रोहित शर्मा, विराट कोहली, केएल राहुल, सरफराज खान, अश्विन, जडेजा ऐसे बल्लेबाजों के होते हुए भारतीय टीम सिर्फ 46 रन पर कैसे ऑल आउट हो सकती है? भाई ऐसा नहीं होता, सबके दिन खराब हो सकते हैं, एक साथ सबके दिन खराब हुए। आज सिर्फ पंत ऐसे बल्लेबाज थे जिन्होंने 20 रन का योगदान दिया और एस बी जायसवाल 13 रन का योगदान उन्होंने टीम को दिया। साथ ही कोई भी बल्लेबाज और जो है वो ढाई का आंकड़ा नहीं पार कर पाया। बस सिराज ऐसे बल्लेबाज रहे जिन्होंने 4 रन बनाकर नॉट आउट की पोजीशन हासिल करी। भाई सिराज ऐसा करने वाले बल्लेबाज बन गए जिन्होंने नॉट आउट रहे, ठीक है। फिलहाल कुलदीप यादव ने 2 रन, जसप्रीत बुमराह ने 1 रन बनाए। इसके बाद में 5 बल्लेबाज ऐसे ऐसे रहे जो शून्य पर आउट हुए। अब भारतीय टीम जब बैटिंग कर रही थी तो ऐसा लग रहा था कि भाई पिच जो है वो गेंदबाजों को मदद कर रही है, लेकिन जब न्यूजीलैंड बैटिंग करने आई तो उसने इस तरीके से बल्लेबाजी स्टार्ट की, सिर्फ 3 विकेट के नुकसान पर वो 180 रन तक पहुंच गई। डेवन कॉनवे जिन्होंने इक्यानवे रन की पारी खेली सिर्फ 105 गेंद में, ये वनडे वाली इनिंग थी क्योंकि 105 बॉल्स में इक्यानवे रन मारना ये भी भाई बड़ी बात है टेस्ट में मारना, और ये डेवन कॉनवे ने कर दिया। फिलहाल न्यूजीलैंड अच्छे स्थिति में है। अब देखना ये होगा कि भारतीय टीम किस तरीके से सेकंड इनिंग में बैटिंग करती है कि वो अपने जो न्यूजीलैंड का पहला जो इनिंग है उसको भी भुना दे और इतना बड़ा टोटल बना दे कि भाई दूसरी पारी भी न्यूजीलैंड ना खेल पाए और वो इस मैच को हार जाए, भारतीय टीम इस मैच में जीते। क्योंकि जिस तरीके से फैंस की नीड है, फैंस जिस तरीके की उम्मीद कर रहे थे भारतीय टीम से, क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी बहुत नजदीक है और ऐसे स्थिति में अगर भारतीय टीम इस पोजीशन पे होती है तो फैंस का सोचने का तो बनता है, क्योंकि भाई फैंस तो यही चाहते हैं कि भारतीय टीम चैंपियंस ट्रॉफी भी जीते। और ऐसे सिचुएशन में जहां पर आप बांग्लादेश के खिलाफ जिस तरीके से टी ट्वेंटी में दो सौ सत्तानवे रन आपने बना दिए थे, वर्ल्ड रिकॉर्ड आपने बनाया, ज्यादा दिन की बात नहीं, सिर्फ बारह तारीख की बात है, आज सत्रह तारीख है और आज चार पांच दिन बाद आप इस तरीके की कंडीशन में आ जाते हो जहां पर आपकी पूरी स्क्वाड, जितना आपका दस ग्यारह का जो स्क्वाड है पूरा धराशायी हो जाता है और आप सिर्फ छियालीस रन पर ऑल आउट हो जाते हो। तो फिर ये सोचने का विषय है और का, जो फैंस है वो भी बेचारे क्या करें, वो सोच रहे कहीं ऐसी कंडीशन चैंपियंस ट्रॉफी के दिन हो गई, फाइनल के दिन हो गई, सेमीफाइनल के दिन हो गई, तो फिर क्या होगा, क्या भारतीय टीम वहां से निराश लौट आएगी इतने बड़े बल्लेबाजों के होते हुए, इतने बड़े गेंदबाजों के होते हुए? तो भाई सोचने का विषय तो है। सो अगर आपको ये लगता है सिर्फ भारतीय टीम ऐसी है जितने, जिसने इतना छोटा टोटल जो है वो हासिल किया है, ऑल आउट हुई है, तो ऐसा नहीं है। सबसे मजबूत दिखने वाली इस समय की टीम जो है वो ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया ने भी 44, 42, 36 ऐसे स्कोर पे ऑल आउट हुई ऑस्ट्रेलिया। और ऐसा नहीं कि नाइंटीज़ की दशक की बात बात कर रहा हूं कि वहां पर ऑस्ट्रेलिया टीम थोड़ी सी कमजोर हुआ करती थी सेवेंटीज के टाइम पे, उस टाइम की बात मैं नहीं कर रहा हूं भाई, इस टाइम की बात कर रहा हूं जब भारतीय टीम भी टॉप पर है, ऑस्ट्रेलिया भी टॉप पर है, उस टाइम की बात कर रहा हूं। दो हज़ार ग्यारह में केप टाउन में साउथ अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को सिर्फ सैंतालीस रन पे ऑल आउट किया था। ये भाई सबके साथ में होता है, कभी आपका दिन होता है, कभी आपका दिन नहीं होता है, ये बड़ी बड़ी टीमों के साथ में होता है भाई, हर किसी के साथ में होता है। फिलहाल इस टाइम पे भारतीय टीम को अप्रिसिएशन की जरूरत है और फैंस को नाराज नहीं होना चाहिए, क्योंकि भाई किसी के भी साथ में ये चीज हो सकती है। फिलहाल विराट कोहली को लेकर लोग काफी निराश, क्योंकि बेंगलोर में ये मैच हो रहा था, विराट कोहली का आईपीएल में ये होम ग्राउंड होता है, ऐसे में विराट कोहली तीसरे नंबर पर कम जो है वो बैटिंग करने आते हैं। आठ साल में पहली बार वो ऐसा करते हैं और तीसरे नंबर पर बैटिंग करने आते हैं, वहां पर वो शून्य पर आउट हो जाते हैं। ये सोचने का विषय था। फिलहाल विराट कोहली को एंड रोहित शर्मा को, जितने भी गेंदबाज बल्लेबाज भारतीय टीम के हैं, उनको अप्रिसिएशन की जरूरत है, इस समय उनको सपोर्ट की जरूरत है। फिलहाल फैंस जो हैं, जो सोशल मीडिया पर लड़ रहे हैं कि भाई ये क्या हो गया, कैसे हो गया, वो इस तरीके की बातें ना करें, टीम को अप्रिसिएट करें। फिलहाल अभी दूसरी पारी बाकी है, न्यूजीलैंड अच्छे पोजीशन में, भारतीय टीम का पहला पोजीशन तो भाई फेल हो गया, अब देखना है दूसरी पारी में क्या करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। क्रिकेट से जुड़े ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।